दोस्तों, आज का वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो SOL में एडमिशन के बारे में सोच रहे थे, प्लान कर रहे थे और काफ़ी टाइम से वो इंतज़ार कर रहे थे कि SOL के एडमिशन कब शुरू होने वाले हैं। आज के वीडियो में मैं आपको छः से सात बातें बताने वाला हूं जो SOL के एडमिशन से रिलेटेड बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पूरा वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा, because हो सकता है इसमें से कुछ बातें आपको अभी तक पता भी ना हो। तो चैनल पर नए हो जल्दी से कर लो सब्सक्राइब बेल के नोटिफिकेशन के साथ। चलो कौन कौन सी हैं वो इंपॉर्टेंट बातें और एडमिशन कब से शुरू हो रहे हैं ये बताने वाला हूं अब मैं आपको। पहली चीज, आज यानी कि आज सोमवार तीन अक्टूबर को आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होने वाली है जिसमें दिल्ली यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर योगेश सिंह वो आज ये बताने वाले हैं कि एडमिशन कैसे और कब शुरू होंगे। वैसे मैं आपको बता दूं, एडमिशन आज या कल से शुरू हो सकते हैं, यानी कि तीन अक्टूबर से या चार अक्टूबर से SOL में दिल्ली यूनिवर्सिटी में एडमिशन शुरुआत होने की पूरी पूरी उम्मीद है। दूसरी बात जो इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसमें अब बहुत सारे नए कोर्सेज भी शुरुआत इस बार की जा रही है, क्योंकि नई एजुकेशन पॉलिसी लॉन्च हो चुकी है एनईपी और एमबीए और कुछ और कोर्सेज भी हैं जो SOL के थ्रू आप अब कर पाएंगे। तीसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि समर्थ पोर्टल पर ये एडमिशन की प्रक्रिया आपकी शुरू होने वाली है, तो समर्थ पोर्टल को अपडेट देखते रहिएगा। समर्थ पोर्टल पर वहां पर आपको एडमिशन का सारा प्रोसेस फॉलो करना है। और एक खास बात, पहले क्या होता था, आपको ट्वेल्थ में forty percent admission, sorry forty percent जब तक आपके मार्क्स नहीं होते थे तब तक आप SOL में एडमिशन के लिए अप्लाई नहीं कर सकते थे। बट दोस्तों, एक बहुत बड़ी खुशखबरी जो इस बार स्टूडेंट्स के लिए मिलने वाली है वो है कि अब तैंतीस परसेंट वाले स्टूडेंट भी SOL में एडमिशन ले सकते हैं। Because अक्सर SOL में ये देखा गया है कि नब्बे, अट्ठानवे परसेंट वाले बच्चे भी SOL में एडमिशन लेते हैं। ठीक है, इस वजह से एक और चीज़ ऐड की गई है कि सीयूईटी जो इस बार दिल्ली यूनिवर्सिटी में एडमिशन का बेस था उसको SOL फॉलो नहीं कर रहा है, यानी कि SOL में एडमिशन करवाने के लिए आपके पास सीयूईटी का कोई स्कोर किसी की भी ज़रूरत नहीं है। तो सीयूईटी में पास होना, फेल होना, सीयू में अप्लाई करना, वो कुछ भी ज़रूरी नहीं है SOL में एडमिशन के लिए। तो आपने सीयूईटी दिया नहीं दिया, आपके उसमें कुछ मार्क्स आए नहीं आए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, आप सभी लोग SOL में एडमिशन ले सकते हैं। और एक खास बात, आपको SOL में एडमिशन के लिए टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, because यहाँ पर नंबर ऑफ सीट्स लिमिटेड नहीं होती हैं जैसे कि रेगुलर कॉलेजेस में होती हैं। तो कितने भी बच्चे, लाखों बच्चे SOL में एडमिशन ले सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। तो आपकी टेंशन खत्म हो जाएगी कि ऐसा तो नहीं है कि सीट्स फिल हो जाएं। तो यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं होता है। आप प्रॉपर, मैं बोलूँगा कि हाँ, लास्ट डेट से पहले अपना अप्लाई कर दीजिए ताकि आपको आराम से एडमिशन मिल जाए, क्योंकि लास्ट डेट के बाद अप्लाई करेंगे तो ऑब्वियसली आपको फाइन वगैरह पे करना पड़ सकता है। तो अच्छी बात क्या है, आज या कल से मोस्ट प्रोबेबली SOL के एडमिशन आपके शुरू हो जाएंगे। तो रेगुलर अपडेट्स के लिए बने रहिए मेरे चैनल के साथ। मैं आपको ऐसी खास बातें जो आपके बहुत काम की हैं रेगुलर इसी चैनल पर लेकर आता रहता हूं। मिलूंगा आपसे एक और नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.